तीज दिन गाजर के जूस में ये पाच चीज़े मिलाकर पीलो होंगे गोड़कारी लाब वो पाच चीज़े क्या है जैसे आपने देखा ये सबसे पहले गाजर का जूस हम पी रहें गाजर में बहुत सारी अच्छी चीज़ें इसमें विटामिन ए है बीटा केरोटेन है इस बीटामिन बीनाने इसमें बहुत अच्छा है और यह अगर आपका के खाओगे तो नुकसान कम हो जाएंगे लेकिन अगर आप जूस पीते हो अगर आप उबाल के खाते हो तो चुकंदर के बहुत जादा फायदे है जिनको किड्नी स्टोन बार वार मन रहा है तो वो इसका कम से कम करें या ना करें तो उसके लिए दूसरे सक्षूर का इस्तिमाल कर सकते हैं पास चीज़ें जो मैं बताने वाला उसमें से पहली चीछ चुबंदर है और एक चीज जो लाश्ट में बताऊंगा वह बहुत जादा फाइदा करती है यह होग है चुकंदर यह यूरी के बहुत अच्छा रहेगा तीसरी सीज जो डालने वाली है वह है आमला आमले में अपने आप में सुपर फूट की कई क्वाल्टीज है जो हम पहले भी बता सकते हैं यह देखिए हरा हरा जो आमला है सुनेरे रंग का यह सुनेरे रंग का आमला आपको बहुत जादा फाइद में क्योंकि यह जो चीज आप मैं भी बता रहा हूं आपको उनको पचाने की ताकत आपको यह आमला ही देगा कई लोगों को क्या होगा कि जब आप चुकंदर का जूस प्यों के गाजर में डालके तो आपको दो तें मिन तक ना यूरिन भी लाल आ सकता है और स्टूल भी लकिन अगर यह काम कर रहा है से तो यह एक दो दिन से जादा नहीं आएगा और इस तरीके से जो चुकंदर है वह आपको असानी से मदद करें लीवर को डेटुसवे करने में लेकिन यह जो आमला है यह क्या करेगा इस पूरे जूस को अच्छे से पचाएगा आपका डायर बढ़ाएगा आपके इंट्रेस्टाइंड के डिटॉक्सिवरेशन में काम करेगा यह जो सारा जूस में बता रहा हूं मैंने भी आपको तीन चीज़े बता दिये दो और बताने वाला हूं लेकिन कई लोग यह बूस्टर की से डिटॉक्स करना है केवल मेरे को तो तो वह सब में प्रोटीन चाहिए कार्वाइटेड चाहिए विटामिन सी चाहिए बी चाहिए फॉलिक ऐसे चाहिए पोटेसिम चाहिए मैगनीसिम चाहिए इस सारे जूस में इस एक गलास में वह सब कुछ आ जाएगा साथ के साथ यह क्या करेगा निटिसन की कमी पूरी करेगा वजन करने के तरीके में आगे बताऊंगा कैसे अपनी बॉड़ी को एसीडिक चेक कर सकते हो लेकिन आपकी एल्कलाइन कैफिसिटी को बढ़ाएगा साथ के साथ के इजीली डाइजर्स हो जाता है और एसीडिक वेस्ट को बाहर करता है यह तीन चीज आपने समझ ली चौती चीज जो मैं बताने जा रहो हो है टमाटर गोल गोल टमाटर आपने लेने देख रहे हो इस टमाटर का जूस आपने निकालना है और इसमें डालना है अब लोग पूछते हैं वह यह लाई टमाटर हो हरे टमाटर हो गोल वाले हो कैसे हो तो हरे टमाटर में एक फाइदा अच्छा है उसकी alkaline capacity बहुत अच्छी है बोडी को alkaline तेजी से कर देता है बस यह एक अच्छी quality है बाकी दोनों टमाटर सेम है आपने गोल वाले देशी टमाटर लेने है अब यह हो गया इसमें विटामिन B3 बहुत अच्छा है और विटामिन E भी बहुत अच्छा है एंटी ऑक्सिद बहुत अच्छा गरती है अब कई सारे ऐसे लोग हैं जिनको यूरिक एसिद की दिक्कत है तो वो लोकी वाला पी सकते हैं ठीक है अब यह हो गया पाच्छी हो वो जो आप अगर इसमें मिला के पी होगे तीस दिन आपने पे लिया तो यह जो जो दूस तैयार हो गया मैं को दूसरे क्लास में डाल गया मेरे को दो ठीक है अब इसमें आप चाहो तो कुछ चीज़ें बता रहा हूं वो क्या करनी है आपने वह अप्सीनल चीज़ें क्या है कि आप थोड़ा सा अद्रक डाल सकते हो यहां दिगो इलाल देद्द्ध दूस तैयार हो गया हमारा आप अगर आप लेते रहोगे गाजर तो आपको उतना नुकसान नहीं करेगा तो यह बहुत फाइदा करेगा यह जूस है ग्रीन जूस इसको यह मेरा फेवरेट है मैं आम तोर पर पेसेंस को भी बताता हूं लोगों को बताता हूं और इसी से पीके हमने वह सारी फाइदे उम्रे और नाम के साथ बता सकते हो और इसके अगर फाइदे होते हैं तो वो भी आप हमें बता सकते हो इसके लाव अमेरे नाम में कोरवाल है एसी और चीज सान्म्र करनात थो सकते हैं और हमारे से मिल सकते हैं द 이제